कटाई नाका से ऐरोली तक जाने वाले 4 लाइन प्रोजेक्ट का काम काफ़ी तेज़ी से हो रहा है और आज महाराष्ट्र के CM Eknath Shinde और खासदार श्रीकांत शिंदे ने Mumbra Y junction Kalsekar hospital के पीछे टनल में जाके जायजा लिया। आगे के काम को तेजी गति से बढ़ाने के लिए CM Eknath Shinde ने टनल में ब्लास्ट भी किया। इस प्रोजेक्ट में टनल की अगर हम बात करें तो 1.7 किलोमीटर है और प्रोजेक्ट 12.3 किलोमीटर है और इसमें 4 लाइन की रूट रहेगी। CM Eknath Shinde ने बताया कि 4 लाइन का ये प्रोजेक्ट अप्रैल और मई में तैयार होगा, नवंबर तक ऐरोली में पूरा हो जाएगा। इस प्रोजेक्ट के तैयार हो जाने से कनेक्टिविटी आसान हो जाएगी। मुंबई, ठाणे, मुंब्रा, दीवा, शील के लोगों को ऐरोली तक घूम के जाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी कि घंटों का सफ़र अब मात्र 10 से 12 मिनट में तय होगा। मुंब्रा Y junction tunnel का जायजा लेने पहुंचे महाराष्ट्र के CM Eknath Shinde ने क्या कुछ इस प्रोजेक्ट के बारे में बताया है, आपको सुनाते हैं।
Airoli काटई टनल है, 1.7 किलोमीटर का ये टनल है। ये अभी इसकी ब्लास्टिंग हुई है, शुरू हो जाएगा लगभग अप्रैल मई में। ये 4 लेन जाने आने के लिए हो जाएगा शुरू, और नवंबर तक ऐरोली तक ये पूरा हो जाएगा। एलिवेटेड वहाँ पर रोड है और इसके वजह से kalyan Dombivli, ऐरोली, NAVI MUMBAI, ठाणे और मुंबई या जाने आने वाली यात्री जो है उनको फ़ायदा हो जाएगा। ये कम से कम टोटल 8 किलोमीटर वाला प्रकल्प है और इसकी वजह से लाखों लोगों को बेनिफिट हो जाएगा, लाखों लोगों, और समय की बचत हो जाएगी। 1-1.5 घंटा जो जाने आने में ज़्यादा लगता है वो कम हो जाएगा। बहुत समय लगता है जाने आने में, ये ऐसे टनल की वजह से शॉर्टकट हो जाता है, कनेक्टिविटी लोगों को बढ़ जाती है और लोगों को काफ़ी फ़ायदा होता है। इम्पैक्ट वाइज देखेंगे तो ये जैसे शिवड़ी नावा शेवा हमारा एक बहुत ही फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, जिसके वजह से लाखों लोगों को फ़ायदा हो जाएगा, वहाँ पर इकोनॉमिक ग्रोथ हो जाएगी, वहाँ सब रोजगार लोगों को मिलेगा, कनेक्टिविटी फास्ट होगी तो सब कुछ आसान हो जाता है। तो वैसे अभी कई जो प्रोजेक्ट है हमारे, जैसे ये शिलफाटा से कल्याण और भिवंडी, ये जो शिलफाटा हाईवे है उसके ऊपर हम लोग एलिवेटेड डबल डेकर कर रहे हैं, उसके मेट्रो भी कर रहे हैं, कल्याण तलोजा, ये मनकोली डोंबिवली वो खाड़ी पुल कर रहे हैं। ये ऐसे कई प्रोजेक्ट है, थाना के लिए बाईपास कर रहे हैं हम। ये पूरे मुंबई और ये आजू बाजू के जितने शहर हैं, ये शहर की आबादी बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ रहा है, ये शहरों की ग्रोथ हो रही है, तो इसकी वजह से गाड़ियाँ भी बढ़ रही हैं। तो इसके लिए हम लोग ये रिलीफ देने के लिए ये सब प्रोजेक्ट जो है बहुत ही कारगर हो जाएंगे और लोगों को ये फायदेमंद हो जाएगा।